तो रिसेंटली आईसेल का सीजन 2021-22 खतम ही हुआ और हाइदरबाद FC ने कॉंसिस्टेंट और सांधर परफमेंस करके ट्रोफी अपने नाम किया और केराला ब्लस्टर्स बने रानर साथ और जामसेथपूर FC को मिला लीग विनर सील्ड तो इन सभी के बीच दोस्त और भी मैजिकल प्लेयर है और ये नारेम के लिए बहुत ही बड़ा अचीब्मेंट भी है तो हम इस वीडियो में नारेम रोसन सिंग के इस सांधार जाएने के बारे में जानेंगे तो नमस्कार दोस्तों मैं हूं आपको दोस्तु वदीप और विलकाम टू एनदर ब्रैंड अगर आप इंडियान फूटबल के फैन है तो प्लीज वीडियो को लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ जरूर सेयर करना और चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करकर रखना इस से हमें बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिलेगा और भी इंडियान फूटबल रिलेटेड देना जाता है तो इसी लिए रोशन के लिए यह इमर्जिंग प्लेयर बनना एक हूज सक्सेस है और आप सब जानना चाहेंगे के नारेम रोशन शिंग ने कैसे ऐसा समभब किया तो देखिए उनका जो रास्ता था इट वास नोट वेरी स्मूथ उनका जाना हुआ था टीम तक का सफर बहुत ही हार्डेल्स से भड़ा हुआ था इस 23 साल के खिलारी के सामने तो बचपन से रोशन का फूटबल में बहुत इंटरेस्ट था इसलिए उन्होंने आमोफा नाम के मनिपूर के फूटबल अकाड़ेमिंग को जोईन किया बहुत यॉंग एज में एफफ एअलीट अकाड़ेमिक को जोईन कर लो वहा में और रोशन ने एएव्फ एटकाड़ेमिको जोईन कर लिया और बदीए तारिके से ट्रेनिक किया और Nacional इसलिए अए इंडरेल्स के लिए पहधत इंप्रेसिब पर्फॉमेंश किया अर उनके इस तैनियन को देख के तो थे वो बहुत ही इंप्रेस्ट हो गए और बोले के भाई इस खिलाडी को तो हम ही लेंगे टीम में और जैसा बोला ऐसा कर दिया 2017 में रोसन ने बेंगलोर एफसी बी टीम के लिए अपना पहला प्रोफेशनल कॉन्टेक्ट साइन किया जब उनका उमर था शिर्फ 18 साल और वो बने अपने गाउ का पहला प्रोफेशनल फूटबोलर और अपने गाउ का नाम भी रोसन किया और उससे बहले दोस्त इनको एफसी अंडर 19 चांपियांशिप क्वालिफायर्स के लिए इंडिया की एज ग्रूप टीम में सिलेक्शन मिल चुका था तो बेंगलोर एफसी बी टीम के लिए इन्होंने आई लिग सेगेंड डिवीशन अंडर 18 यूथ लिग में नौसाद बी टीम के लिए ऐसा सांधार पार्फॉमेंस किया कि कॉर्णाटॉप फूपल आसेशियोशन ने कहा रोसन को कि हम आपको कॉर्णाटॉप स्टेट टीम में लेना चाहते हैं तो जी एक मनिपूर का लड़का जो मनिपूर स्टेट टीम के लिए खेल चुका था बहुत ही छ कप्तान बनाया गया इनको तो इहां तक आने के बाद 2020 में बेंगलो एफसी के सीनिया टीम में इनको प्रोमोट किया गया उनके इतने सारे कारणामे को देखते हुए बड़ दोस्तो दोहजार बीस में इस लेप्ट फूटेड गिप्टेड फूर्वैक को तो ज्यादा चां अभी तो उनका जल्वा दिखाना बाकी था और इस सीजन मतलब 2021 के इसल में शुरुवत से जब बेंगलो एफसी थोड़ा लर्खरा रहा था देन एंट्री हुआ इस भाई सहाब का और क्या सांदार खेला है भाई फूल बैक पोजिशन में अपने स्पीड, ड्रिबिलिंग स्ट्रेंच से सबको बीट करते हुए, क्रॉस दाखते थे और जहाँ पर सिफ एक टास्ट से गोल हो जाएगा और इनका फ्रीकिक और कॉर्नर्स तो ला जबा भेजाना और कोई भी फूटबॉल को पसंद करने बाला इनको अगर खेलते हुए देखेगा तो डेफिरिटली इनका फैन बन जाएगा और इस सीजन रोशन ने एक गोलर साथ एसिस्ट कर दिया था जस्ट इमेजिन एक डिफेंडर से इतना एटकिंग पर्फोमेंस जस्ट अनेक्सपेक्टेट और साथ में सांदर और सठीक डिफेंडिंग तो है ही इससे इनका क्वालिटी पता चलता ह और इंडिया नेशनल टीम के हेट कोच टीमेक्स हाप को भी इनका क्वालिटी नजर में आ गया है इसलिए इनको नेशनल टीम के फाइनल स्कॉर में भी सिलेक्शन कर दिया है तो दोस्त नावरेम रसंद सिंग ने पूरा महनत करके स्टेप बाइ स्टेप एक के बाद एक कर रहा हूं ये प्लियार ही कुछ ऐसा आप अगर इनको खेलते हुए देख चुके है तो आपको जरूर समझ में आ जाएगा और अगर हमारे इस वीडियो को कोई योंग फूटबलर्स देख रहा है तो उनको रोसन भाई से बहुत कुछ सिखने को मिल सकता है कि कैसे क्या करना है कैसे आगे जाना है और moral of the story यह ही है कि अगर आपके पास talent है और मेहनत करने का जज़वा है तो अब बहुत आगे जा सकते है क्योंकि मेहनत का कोई shortcut महीं होता मेरे दोस्त तो यह था वीडियो का end I hope वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो प्लीज वीडियो को लाइक जए बहुत